नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। शनिवार की रात कैमरे में कैद हुआ ये पल कम ही देखने को मिलता है। हम बात कर रहे हैं सनी देओल और ईशा देओल की। कई साल बाद सौतेले भाई बहन एक साथ देखे गए। ईशा देओल ने करीबी दोस्तों और परिवार के लिए ग़दर 2 की स्क्रीनिंग की मेज़बानी की। इस मौके पर ईशा ने सनी देओल और बॉबी देओल के साथ फोटो भी खिंचवाई। ये पल दुर्लभ है क्योंकि सनी देओल और हेमा मालिनी के रिश्ते कभी इतने अच्छे नहीं रहे। जाहिर है हेमा की दोनों बेटियां ईशा और आहान की सनी और बॉबी से नहीं बन पाई। ईशा ने इससे पहले ग़दर 2 से जुड़ा एक किस्सा सोशल मीडिया पर शेयर किया था। उन्होंने लिखा, शहर को दहाड़ने दो। इसके साथ उन्होंने सनी देओल को भी टैग किया। साथ ही उन्होंने ग़दर 2 का ट्रेलर भी शेयर किया। ऐसा लगता है कि ग़दर 2 की रिलीज के साथ ही देओल परिवार के सारे गिले शिकवे खत्म हो गए। ईशा का ये अंदाज हैरान करने वाला है क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ही वो सनी के बेटे करण देओल की शादी से नदारद थी। उन्होंने बेशक सोशल मीडिया पर करण को बधाई दी, लेकिन शादी से उनकी अनुपस्थिति ने संकेत दिया कि उनके रिश्ते में सुधार नहीं हुआ होगा। खबरें थी कि करण की शादी में ईशा और आहना को इनवाइट किया गया था, लेकिन दोनों ने शादी की रस्मों से खुद को दूर कर लिया है। जून 2012 में ईशा ने बिजनेसमैन भरत तहतानी से तब शादी की जब सनी और बॉबी के पास समय भी नहीं था। उस समय ईशा की शादी में सनी के चचेरे भाई अभिनेता अभय देओल ने भाई होने के नाते शादी की सारी रस्में निभाई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सनी और बॉबी ईशा की शादी में इसलिए शामिल नहीं हुए क्योंकि वे अपनी मां प्रकाश कौर को परेशान नहीं करना चाहते थे। उस वक्त धर्मेंद्र से इसकी वजह पूछी गई थी, लेकिन उन्होंने कुछ भी कहने से इनकार कर दिया था। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।